आध से कुछ दिनों पहले मैंने आप सभी को बताया था कि मैं अपना एक website जो हो बना रहा हूँ तो उस website के बारे में आज मैं इस video के आखरी में आप सभी को बताऊंगा लेकिन उससे पहले आप सभी को में बताने वाला हूँ आप सभी के मन में ये सवाल होगा कि भाईया इस बंदे ने कहां से डोमेन लिया, कहां से होस्टिंग लिया और मैं आपको बताऊंगा, आपको यकिन नहीं होगा कि मैंने 3,000 से भी कम में, बहुत ही कम प्राइस में रेंज में अपनी एक perfect website जो है, अपने लिए बहुत ही अच्छी website जो है बनाया है और इसी तरीके से आप भी हो सकते हैं, आप एक business website बनाना चाहते हों या फिर आप चाहते हों कि आप एक vlogging करें, उसके लिए आप एक website बनाना चाहते हैं, कम से कम budget में तो उसके बारे में मैं आज इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा और साथ में, जैसा कि मैंने आप सभी को बोला था, कि भाई हमारे 6000 subscriber होने के बाद मैं आप लोगों के लिए कुछ surprise जोए लेकर आऊँगा, तो इसी website से related कुछ surprise आप लोगों के लिए आगे वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगी तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा, दोस्तो नमस्कार, मैं हुआ विनाश और वीडियो में आगे बढ़ते हूँ, हम और आप कहते हैं, चली आगे बढ़ते हैं बीना किसी देरी के तो सबसे पहले तो एक बात आप सभी को मैं क्लियर करना चाहूँगा, कि मैं कोई महान वेबसाइड क्रियेटर नहीं हूँ, नहीं मुझे इतना जादा नौलेज है वेबसाइड वगरा के लिए, लेकिन फिर भी मुझे एक बेसिक नौलेज है कि इस तरह से वेबसाइड ब बनाया हूँ और मैक्सिमम जो लोग है वो वर्ड प्रेस के थ्रूई जो है बनाते हैं, अपना एक डोमेन लेते हैं, होस्टिंग लेते हैं और एक असान सा, एक सिंपल सा व्लोगी या फिर बिजनेस वेबसाइड बनाते हैं, खुश से, तो वैसा ही मैंने भी अपने तरीक एक्सपिरेंस सेयर करना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले जिनको नहीं पता कि यह डोमेन और होस्टिंग क्या होता है, तो आपको बता देना चाहूँगा, कि जो डोमेन होता है, जैसा कि .com, .in, जिसमें आप अपना वेबसाइट का नाम रखते हो, जैसे कि अविनास माम .com हो गया, वो है नहीं, वो क्या है, मैं आपको बताऊँगा, इसके अलावा, और .in, .in, वगरा, यह सारे होते हैं आपके डोमेन, अब इस डोमेन के अपनी एक प्राइजिंग होती है, कि इतने रुपए में हर जो अलग-अलग जो भी डोमेन प्रोवाइट करते हैं, हर अ कोफटेयर, बिल्डर के थूँँ अपने वैबसाइट रेडी करते हैं, फ़ॉर इजांपल, वर्ड प्रेस, के थूँँ अप आप जो भी डोमेन प्रोवाइट करते हैं, जितने वी पेजेज बनाते हैं, उसको आप एक लाइव शर्वर में सेयर रते हैं, तो यह कहलाता है आपका hosting, hosting के भी अपनी एक price होती है, अपना एक cost होता है per year के हिसाब से, अलग-अलग जो website होती है, जो domain provide करती है, जितनी भी website वो, आपको hosting भी provide करती है, अब ऐसे में मैं आपको एक अपना experience यहर करने वाला हूँ, जो की है GoDaddy के साथ, जी या क्योंकि यहाँ पर जो चीजे मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा experience, जो की मेरे साथ काफी अच्छा नहीं रहा है, पिछले दो साल से मैं GoDaddy को जो है customer रहा हूँ, फिलाल के लिए नहीं हूँ, और जिस website का अभी मैं customer बन चुका हूँ, उसके बारे में भी बताऊँगा आपको, लेकिन फिलाल के लिए आप यह सुन लीजिए, देखें यहाँ पर होता क्या है कि जैसे कि मैंने देखा GoDaddy के mainly जो .com.in जो भी है, उनके pricing मैंने देखा domain, तो अगर सबसे पहले बात करना चाहूँगा कि अगर आप domain buy करने जा रहे हैं तो अगर आप domain buy करने जा रहे हैं तो आपको GoDaddy में के खेव अगर आप simple domain खरिकते हैं तो आपको एक simple जैसे कि अविनासमोबिया.com बस मिल गया, लेकिन अगर आप चाहते हो कि उसमें HTTPS ऐसा कुछ रहे, secure वाला जो domain है वो अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए आपको SSL certificate की जोरत परती है, जिसकी pricing अलग से होती है, इसके अलावा एक .com है, whois.com जिसमें अगर मैं आपके domain के बारे में डाल दूँ, आपके domain को वहाँ पर या आपकी website की link को डाल दूँ, तो वहाँ पर पूरा बता देता है कि किस बंदे की website है, किस नाम से खरीदा गया है, कहां से खरीदा गया है, किस server पे work कर रहा है, सारी चिजे, तो इ इसके अलावा जो bandwidth होता है, वो भी आपको एक limited bandwidth मिलता है, limited space मिलता है, जादा use नहीं कर सकते हैं, आप कुछ-कुछ controls होते हैं, इसके अलावा जो email, email की स्विधा अगर आप लेना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपको payment अलग से करना पड़ता है, परियर की साथ, तो अगर आपको पूरी तरीके से जानकारी नहीं होती, और आप buy कर लेते हैं, जैसा कि मेरे साथ भी हुआ कि मैंने सबसे पहले यार, एक dot com खरीद लिया, उसके बाद पता चला कि ठीक है, डोमेन तो खरीद लिया, डोमेन के बाद हमें hosting भी खरीदना होता है, उसके बाद पता चला कि अगर आप email वगरा setup करना चाहते हैं, तो उसके लिए अलग से charges हैं, तो cool मिलाकर अगर आप ये सारी चीज़े चाहते हैं, अपनी अच्छी सी website के लिए चाहिए, पिर domain हो, hosting हो, साथ में जो भी अलग-अलग package आते हैं, चाहिए वो आपका SSL certificate हो, या फिर आपका who is domain के production ह अगर के लिए हो, तो complete जो खर्चा बैटता है, वो कम से कम 4-5000 रुपए का खर्चा आ जाता है, अगर आप ये complete package लेते हैं, तो मैं सीधा-सीधा यही बोलूँगा कि अगर आप एक नए user है, आपको ज्यादा knowledge नहीं है, तो आपको बस एक सामने से ये attract करते हैं, कि 99 रुप को चला तो लिया, लेकिन उसके बाद आपको यार देखते हैं कि जो renewal charge है, वो इससे दुबुना है, जी हाँ, ये fact बात है, अगर आपको 111200 रुपए का domain charge आ रहा है, तो उसका renewal charge होता है, एक साल के बाद जो renewal charge होता है, वो काफी जादा महंगा होता है, तो ये भी एक आपको renewal charge देखने को मिलता है, अब जो मैं आपको website के बारे में बताने जा रहा हूँ, उसमें आपको बहुत ही सस्ते और अच्छे दाम में domain और hosting देखने को मिल जाएंगे, और हाँ, एक चीज और भूल गया, मैं hosting में बताने के लिए, कि यहाँ पर हम shared hosting का use करते हैं, चाह आपका Linux की hosting को use किया जाता है, तो जो भी plan है उसको आप other other website में compare कर सकते हैं, basis of hosting की बात करूँ, तो आप Linux hosting और shared hosting के base पे सारे plan compare कर सकते हैं, तो जो website में आपको बताने वालों, उसका नाम है webjalevihosting.com, जो की एक Indian website है, मैं आपको सिधे website के और लेकर चलता हूँ, और वहा उसमें क्या-क्या देखने को मिल जाता है, देख सकते हैं कि मैं webjalevihosting.com में enter कर चुका हूँ, और यहाँ पर लिखा हुआ है webjalevih.com, अब हम थोड़ा सा नीचे आते हैं, तो आप देख सकते हैं कि इनकी जो customer service की बात करूँ, तो customer service कापी अच्छी है, और आप देख सक जो domain है, वो आपको 650 रूपए पर year के हिसाब से मिल रहा है, जहां से सुनिएगा, 650 रूपए पर year के हिसाब से, इसके बाद जो .info है, वो भी आपको 170 रूपए पर year के हिसाब से मिल रहा है, इसके साथ ही आपको .org 365 रूपए पर year के हिसाब से, .in भी आपको 455 रूपए प compare किया तो मुझे ये जो domain का plan है वो काफी सस्ता लगा और आपको ये भी बताना चाहूँगा कि आपको SSL certificate फिर वो चाहे whois.com के लिए जो आपको production के लिए अलग से पैसा देना पड़ते है वो कुछ भी charge आपको नहीं लगेगा बिल्कुल free आपको यहाँ पर देखने को मिले और आपको hosting के plan भी दिखाता हूँ तो हम चलते हैं shared hosting में और देखते हैं कि हमें क्या-क्या plan जो हो देखने को मिल जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि जो पहला plan है वो basic plan है 2000 per year something का और आपको बताना चाहूँगा कि मैंने यही वाला जो plan है मुझे मिला है आप देख सकते है unlimited bandwidth है एक domain है और साथ में आपको 5 email account free है मैंने जैसे की पता है था आपको free SSL security one hosting space और आपको देख सकते हैं कि आपको full support यहाँ पर मिलता है अगर आपको कुछ problem आ जाते हैं और इसी तरीके से pro plan है advanced plan है unlimited plan है तो यह जितने भी plan है आप देख सकते हैं अलग-अलग इसके हैं तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप सुरुवात में basic plan लें काफी अच्छा है यार 100 GB का space मिलता है आपको unlimited bandwidth है एक domain आपको देखने को मिल जाता है पांच email account आप बना सकते हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि SSL security वागर आपको free देखने को मिल जाता है एक hosting space वागर advance करते जा रहे हैं आपको traffic ज्यादा आते जा रही है तो अब धीरे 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 करके अपने traffic के साब से आप plans जो है upgrade कर सकते हैं अब हम आते हैं अपने main चीज में जो कि आप सभी के लिए surprise है तो surprise जाने से पहले एक छोटा सा चीज आप सभी को और बताना चाहूंगा कि मैं मैंने कितने रूपए में अपना complete website ready किया तो 170 रूपए में मुझे .info का domain मिला और साथ में hosting जो मिला वो मुझे मिला basic plan जो कि मैंने आपको दिखाया सामने 2000 something रूपए का यानि कि 3000 से भी कम में बहुत कम में मुझे सारा website complete ready हो गया अब surprise यह है कि अगर आप इस website से कोई भी plan purchase करते हैं चाहिए वो domain हो hosting हो तो अगर आप यहाँ पर use करते हैं अविनास 35 एक coupon code अगर आप यहाँ पर use करते हैं payment के time तो आपको 35% का discount मिल जाएगा मतलब क्या आप सोच सकते हैं कि अगर आपका जितना भी burn रहा था जितना भी price आपका हो रहा था उसमें आपको 35% का और discount मिल जाएगा तो आपको और कितना फायदा मिल जाएगा और साथ मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि यह जो भी coupon code है वो आपको per new account first purchase में जो आपको यह coupon code use कर सकते हैं और इसके अलावा अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि भाई मेरे website का नाम क्या है वैसे तो मैं उसको अलग से launch कर दूँगा मेरे website का नाम है अभिनाश्माविया.info आप जाकर check out कर सकते हैं और यह उनके लिए ज्यादा फायदे मन्दे जो कि नए यूट्यूबर्स है जी हां क्योंकि यहां पर मैंने एक special section रखा हुआ है जिसमें है yt tools करके और इस section में जो नए मैं एक चीज और बताना चाहूँगा कि यह जो भी वीडियो थी वो एक promotional वीडियो थी web जले भी hosting.com की तरफ से लेकिन उन्होंने मुझे बिल्कुल भी नहीं कहा था कि मैं GoDaddy वगरा से compare करूं लेकिन as a user मैंने अपना एक experience आप सभी के सामने रखा GoDaddy के उपर और यही कहन चाहूँगा कि आप अपने विवेक से काम ले आप मुझे ज्यादा intelligent है यह मैं जानता हूं इस बात को तो बस यह एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें आपको बताना था कि मैंने किस तरह से अपने बहुत ही अच्छे तरीके से कम पैसे में एक budget website बहुत ही अच्छी तरीके स ready कर लिया अगर आप भी ready करना चाहते हैं तो बहुत ही असानी से ready कर सकते हैं साथ में आपको discount भी देखने को मिल रहा है नीचे आपको coupon code किस तरह से डालना है वो भी मैं दे दूँगा तो बस यही एक छोटी सी वीडियो थे I hope आपको यह वीडियो काफी अच्छी लगी हो उसको आप प्रेस कर दीजिए तुझी चैनल को subscribe कर लेंगे बस और कुछ नहीं आर आपको ना मुझे पैसा देना है ना कुछ देना है खाली subscribe करना है लाइक करना है और कमेंड करना है और इसी के साथ मैं विनास्मविया सभी से लेना चाहूंगा विदा जैहिंद वंदे मा आराम